कि जो कमेटी बड़ी हैं उसमें वही आदमी हैं जो इन तीन कानूनों को लेकर आये थे तो उन से अब क्या उमीद करें उनको शामिल किया जाए और दूसरा वो यह कहते हैं कि कहीं ना कहीं जो सरकार ने एक बात कही थी कि हम इसको बेंडेटरी बनाने की बात सोच सकते हैं हम दोस्तों में हैं इसका मतलब यह थोड़ा है कि आप दूसरी पार्टी में तो आपस में लड़ना है मैं जो बात कहीं वो ठीक है कि किसान आंदोलन को जब खतम किया गया था यह बात तैय हुई थी कि हम एक कमेटी का गठन करेंगे और उसमें प्राइमरिली MSP सबसे बड आई शूर गा तो किसान अभी यह कहते हैं वह एक साल से उपर हो गया आपने अभी कुछ उस पर कारवाई नहीं करी दूसरी उनकी दलील यह है कि जो कमेटी बड़ी है उसमें वही आदमी है जो इन तीन कानूनों को लेके आए थे तो उन से हम क्या उमीद करें तो एक तो यह कहते हैं कि उस कमेटी को पुनर गठित किया जाए जिसमें किसान जो सही माइने में अपनी बात रखने वाले हो उनको शामिल किया जाए और दूसरा वो यह कहते हैं कि कही ना कही जो सरकार ने एक बात कही थी कि हम इसको बेंडेटरी बनाने की बात सोच सकते हैं वो उस पर काम करें, यह है बात तो, आपकी जो सजेशन हैं कि आप बात कर रहे हैं, अगर वाजकाउन को स्रिकार्ड नहीं करके और कॉंग्रिस इस तिक लिए ओटी को उसके एक्सेप्ट करें, तो क्या विरंदर सिक कॉंग्रिस में जाएंगे या अलगा आप ने पॉलिटिकल एज पॉलिटिकल आद्मियों पर जाएंगी, अब उसको कौन कितना एक्सेप्ट करता है, वो है देखने की, आप इस चहीदी प्रोग्राम पे भी कोई बात कर लो यार, फिर भूम फिर वही बुपेंदर सिक गुड़ा, वही बुपेंदर सिक गुड़ा, वही बुपेंदर सिक अब इस प्रोग्राम के बारे में और जो एजेंडा है हमारा, उसके बारे में बात करो, मैं जवाब देने को तयार हूँ, राजनिती में हम दोस्त हैं भई, दोस्तों में है, इसका मतलब यह थोड़ा है, कि आप दूसरी पार्टी में तो आपस में लड़ना है, हम दोस्त ह और कोई आपने बढ़ना हो आप भी हमारे साथ पैठ जागो